Guys, this is Mitali, welcome back to my channel guys. तो आज फिर से एक नया वीडियो लेकर आई हूँ आपके लिए, kathal pulao. गाइस, kathal को हमने छोटे छोटे पीसेस में कट किया है, अच्छे से वॉश किया है। उसके बाद एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। साथ ही इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद आपको इसमें थोड़ा सा बेसन डालना है। बेसन बहुत ज़्यादा नहीं डालना है गाइस, बेसन सिर्फ इतना डालना है ताकि अच्छे से कोट हो जाए, हमारे जो kathal है और मसाले हैं वो अच्छे से लग जाए, इसमें चिपक जाए। यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है ताकि अच्छे से मसाले इसमें अच्छे से चिपक जाए, मिक्स हो जाए। अभी पंद्रह मिनट के लिए इसे ढककर रख देंगे। पंद्रह से बीस मिनट में अच्छे से मसाले जो हैं वो kathal में आ जाएंगे, सारा फ्लेवर आ जाएगा। अब हम कर लेते हैं मसाला रेडी। गाइस, एक कटोरी दही लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर लेकर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। दही फटेगा भी नहीं और मसाले जलेंगे भी नहीं। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, तेल गर्म होने रख दिया था हमने। तेल जैसे ही गर्म हुआ, हमने अपने kathal जो काट कर मसाले में कोट करके रखा हुआ था वो इसमें ऐड कर दिया है। गाइस, थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पर पकाइए ताकि kathal जो है वो बहुत अच्छे से पक जाए और मसाले जो है वो जले नहीं। तो आपको इसे अच्छे से पकाना है, एकदम पक जाने चाहिए आपके kathal, लेकिन जलने मत दीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। बीच बीच में चम्मच चलाइए। यहाँ पे kathal पक चुके हैं, मसाला भी अच्छे से हमारा इसमें कोड हो चुका है, जला नहीं है। गाइस, अब kathal को हम सारा निकाल देंगे और मैंने यहाँ पे प्याज को तल कर निकाल लिया है, दो तीन प्याज तल के निकाली थी और उसी तेल में मैंने एक प्याज काट कर डाल दिया है। प्याज को अच्छे से पक जाने देंगे, भुन जाने देंगे और इसमें लहसुन बारीक बारीक काट कर डाला है। आप चाहें तो लहसुन, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैंने काट कर ही डाला हुआ है। ज़रूरी नहीं है कि हमेशा पीस कर ही डालो, काट कर भी आप डाल सकते हैं। गाइस, उसके बाद मैंने यहाँ पे अदरक कीस कर रखा हुआ है, मैंने पीसा नहीं है, इसे भी मैंने कीसा है और बस अच्छे से इसे पका लेंगे। अदरक लहसुन प्याज अच्छे से फ्राई हो गया था। उसके बाद हमने जो दही में मसाला रेडी किया था वो इसमें डाल दिया है और अच्छे से इसे भी पकाना है। इसमें मैंने ऐड किया है प्याज जो फ्राई करके रखा हुआ था, गोल्डन ब्राउन करके रखा हुआ था प्याज, वो इसमें डाल दिया है और इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अभी हमने एक टमाटर काट के डाला है और इसे ढककर हमें अच्छे से पकाना है। थोड़ा सा नमक ऐड कर दीजिए आप यहाँ पर, ताकि टमाटर अच्छे से पक जाए और मसाले भी अच्छे से भुन जाए। यहाँ पर ढककर हमने पकाया हुआ है, फटाफट से हमारे मसाले पक चुके हैं और जो kathal हमने फ्राई करके रखा हुआ था इसमें ऐड करेंगे। बस पाँच मिनट इसे भी ढककर पकाएंगे और सारे मसालों के साथ हमारा kathal भी अच्छे से पक जाएगा। दूसरी तरफ अब हमें रेडी करना है चावल। आप चाहें तो पहले से भी चावल आप बनाकर रख सकते हैं, लेकिन मैं बाद में बना रही हूँ तो हम इसे साइड में रखते हैं। और एक गंजी में हमने पानी डाल दिया है। यहाँ पे काली मिर्च और जो भी खड़े गरम मसाले आपके पास हो वो इसमें ऐड कर दीजिए। ज़रूरी नहीं है कि जो मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ वही आपको भी डालना, जो भी हो घर में वो यूज़ कर लो।
और बस थोड़ा सा नमक डाल दिया है और थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। नमक आप उतना डाल दो जितना आपको चावल बनाने हैं उस हिसाब से। यहाँ पे मैंने पानी में ही मटर डाल दिया है और हरी मिर्च डाल दी है। आप कम ज़्यादा कर सकते हो, जितना भी आप तीखा खाते हो उस हिसाब से आप इसमें डाल दीजिए। चावल को मैंने पंद्रह से बीस मिनट के लिए भिगो कर रखा हुआ था और अब इसमें ऐड कर दिया। जैसे ही पानी में उबाल आया है हमने चावल डाल दिए हैं और बस एट्टी परसेंट आपको चावल को पका लेना है। चावल जैसे ही पक जाएं तो फिर सारा पानी जो एक्स्ट्रा पानी हो उसे आप निकाल दीजिए, साइड में रख दीजिए। एक दूसरी गंजी लिया है मैंने, दूसरा बर्तन लिया हुआ है, आप चाहें तो वही बर्तन यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे डाला है चावल। सबसे पहले हमारी पहली लेयर जो है वो चावल की है। उसके बाद हमने जो kathal और मसाले जो बना कर रखे हुए हैं वो लेयर जाएगी। पहली लेयर चावल की, फिर kathal की, फिर चावल की जाएगी और उसके ऊपर फिर से kathal की जाएगी। तो आप देख लीजिए आप कितनी लेयर आप रख रहे हैं उस हिसाब से आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने पहली लेयर चावल की, फिर kathal की, फिर चावल की, फिर kathal की डाली है और उसके बाद फिर से मैं उसके ऊपर चावल डालने वाली हूँ। अगर आपके पास पुदीना है और हरा धनिया है तो आप इसमें डाल सकते हैं। मेरे पास हरा धनिया और पुदीना नहीं था तो मैंने वो नहीं डाला है, लेकिन अगर आपके पास है तो आप बिल्कुल इसमें ऐड करिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। गाइस हमने फिर से इसके ऊपर चावल डाल दिए हैं और यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर लिया है और मैं येलो कलर लूँगी। आप चाहें तो कलर डालिए, अगर आपके पास फूड कलर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। गाइस जो भी चीज़ें, जितनी भी चीज़ें होती हैं ना, उतने में ही हम बहुत अच्छा बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि यार मेरे पास जैसे हरा धनिया नहीं था, पुदीना नहीं था तो मैं पुलाव नहीं बनाऊंगी। बनाएंगे हम, जो भी है जितना है उसमें बनाएंगे। लास्ट में जो फ्राई कर कर रखा हुआ था हमने प्याज, वो डाल दिया है। गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। गाइस साइड में बेल बटन है उससे भी प्रेस कीजिए ताकि आप मेरे किसी भी वीडियो को मिस ना करें।